नमस्कार, मैं हूँ राजेश और आप देख रहे हैं Devbhumi Mirror टीवी। हमीरपुर पुलिस का चालान अभियान, देखिए ये रिपोर्ट। हमीरपुर ट्रैफिक पुलिस द्वारा शुरू किए गए चालान अभियान ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। हमीरपुर यातायात पुलिस ने हमीरपुर शहर के हर व्यस्त चौक चौराहे पर चालान बुक लेकर अपने अधिकारियों को मुस्तैद कर रखा है। जैसे ही कोई वाहन चालक ट्रैफिक नियमों की अवहेलना करता है, उस वाहन चालक का तुरंत चालान काट दिया जाता है, जिसका खौफ अब दोपहिया और चौपहिया वाहन चलाने वालों के बीच अपनी छाप छोड़ता नजर आ रहा है। दरअसल पहले जो दोपहिया वाहन चालक हेलमेट पहनना अपनी शान के खिलाफ समझते थे, वह भी अब हेलमेट पहनकर चलने को मजबूर हुए हैं। हमीरपुर पुलिस द्वारा शुरू किए गए इस ताबड़तोड़ चालान अभियान की कानून के साथ चलने वाले लोग स्वागत कर रहे हैं, तो ट्रैफिक के नियमों की धज्जियाँ उड़ाने वाले इस अभियान की खिलाफत करते नजर आ रहे हैं। हम अपने दर्शकों को बताना चाहते हैं कि कानून के प्रहरी पुलिस वाले अपने तीज त्योहार छोड़कर धूप बारिश में हमारी सुरक्षा के लिए 24 घंटे खड़े रहते हैं, अतः हमें यातायात के नियमों का पालन करना चाहिए। वहीं दूसरी ओर थाना प्रभारी संजीव गौतम ने बताया कि लोगों की सुरक्षा प्रदान करना हमारी पहली प्राथमिकता है।
मैं आपके माध्यम से हमीरपुर की जनता से अपील करना चाहता हूँ कि जो भी चालान हो रहे हैं वो आपकी सुरक्षा के लिए हो रहे हैं। हमारा मकसद किसी को असुविधा पहुंचाना नहीं है, किसी को तंग करना हमारा मकसद बिल्कुल नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ ये है कि हम जनता की सुरक्षा सुनिश्चित कर सकें और इसी कड़ी में हम ये प्रयास कर रहे हैं कि हम नियमों की अवहेलना जो भी कर रहा है उसको एज अ टोकन हम चालान दे रहे हैं। लेकिन इसके पीछे जो मकसद है वो है जनता की सुरक्षा। और इसमें जब थोड़ा कड़ाई से इसको हम लागू कर रहे हैं उसमें हमें सफलता भी मिली है। काफ़ी हद तक लोग जो हैं वो हेलमेट पहन के आ रहे हैं। ड्रंकन ड्राइविंग के ख़िलाफ़ हमने विशेष अभियान चलाया हुआ है माननीय पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशानुसार उनके नेतृत्व में, जिसमें अभी तक हमने इस महीने भी साठ से ज़्यादा चालान पुलिस थाना सदर के अंतर्गत किए हैं और ये अभियान आगे भी लगातार जारी रहेगा, क्योंकि हमारा मकसद है यात्रियों को सुरक्षित उनके घर तक पहुंचाना।